अब नए अंदाज में न्यूस तक मैं हूँ कीरती और मेरे साथ समझिये हर कबर हमारे देश में दो ओमिक्रोन वेरिंट के केस हमारे इस नेटवर्क के द्वारा डिटेक्ट किये गए करनाटका में जिसकी रिपोर्ट कल रात काफी लेट आई थी जिसको हम आपके सामने रखना चाहेंगे जिसका डर था वही हो गया सरकार की लाग कोशिशों के बावजूद भी आखिरकार कुरोना वाइरिस का नया और खतरनाख वेरियंट ओमिक्रोन देश में पहुँच ही गया नय वाइरिस को लेकर चिंता के बीट स्वास से मंत्राले ने प्रेस कांफरेंस की जिसमें ओमिक्रोन के बारे में जानकारी दी गई हमारे देश में दो ओमिक्रोन वेरियंट के केस हमारे इस नेटवर्क के द्वारा डिटेक्ट किये गये हैं करनाटका में जिसकी रिपोर्ट कल रात काफी लेट आई थी जिसको हम आपके सामने रखना चाहेंगे और वह जो दो केस हैं उनके बारे में हम बताना चाहेंगे कि उसमें से एक केस 66 साल के एक मेल है दूसरा केस 46 साल के एक मेल है और जैसे कि हमारा प्रोटोकॉल है ना कि हमारे इंसाकॉग नेटवर्क ने उसको समय पर डिटेक्ट किया बलकि ऐदे प्रोटोकॉल ऐदे प्रैक्टिस जो हमारी कॉंटेक्ट ट्रेसिंग की पद्दिती भी शुरू हुई है और जितने उनके primary contact हैं और जितने secondary contact हैं उन सब को trace कर लिया गया है और उन सब की testing करके उनको as per protocol हम coordinate कर रहे हैं विशेश अग्यों का हवाला देते हुए स्वास्ते मंत्राले ने बताया कि कुरोना का Omicron variant डेल्टा के मुकाबले पांच गुना ज्यादा खतरनाक है और ये बाकी के मुकाबले तेजी से फैल सकता है कि इस particular variant के बारे में कुछ हद तक ये कहा जा रहा है जबकि evidence और आनी बाकी है कि हो सकता है कि ये increased infectivity हो इसकी और इसकी increased transmissibility हो तो जो इसमें जो mutation पाए गए हैं उससे एक prediction जो Dr. Eric उन्होंने की है जो की American scientist in Washington है और Harvard Chan School से है public health से तो उनकी एक prediction एक modeling के हिसाब से उन्होंने इसके बारे में बताया कि हो सकता है कि पाँच गुना अधिक infectious हो और जो ये virus होता है जहां पर की मुख्यता spike protein जिसको हम बोलते हैं उसमें इसमें काफी हद तक इवन डेल्टा variant जो की last variant दुनिया में एक अधिक संख्या में नोट किये गए और जो की मुख्यते प्रचलीत हमारा variant पूरे दुनिया में इस समय है उससे भी अधिक spike level पर इसकी दो गुना से भी अधिक mutation है स्वास्ते मंत्राले ने इस नए वाइरस को लेकर सक्ती बरतने की बात कही है जिसके लिए राजसरकारों को निर्देश दिये गए हैं और बताया गया कि वाइरस बहुत तेजी से करीब उन 30 देशों में फैल चुका है यह है Omicron variant जो की दुनिया में नोट किया गया यह पहले 24 नवंबर को दो देशों में मुख्यत है जिसमें की सबसे पहला केस WHO को रिपोर्ट किया गया South Africa की गुटांग प्रोविंस से और दूसरा केस रिपोर्ट किया गया बोस्वाना से और जब यह केस रिपोर्ट किया गया WHO को तो WHO ने इस पूरे डिटेल को एनलाइज किया और एनलाइज करने के बाद इसको दो दिन बाद ही यानि कि 26 नवंबर को variant of concern के रूप में इसको declare किया और उसके साथ ही हम देख रहे हैं कि ओने daily basis ओने continued basis इस particular variant से संबंदित cases की दूसरे देशों में भी नोट किया जा रहा है और जैसे कि 27 को 5 नवंबर को 2 देश 29 नवंबर को 4 और देश इसी तरह अगर 1 दिसंबर को देखें तो 9 और देशों में इस particular variant को नोट किया गया इससे संबंद में हम बताना चाहेंगे कि अगर हम देखें तो हम पाते हैं कि करीब 29 देशों में 373 केस इस omicron variant के अब तक नोट किये जा चुके हैं और हमारे देश में इसकी overall monitoring भी की जा रही है कुल मिला कर देखा जाए तो नए कोरोना वाइरस ने एक बार फिर सरकार के लिए चिंता बढ़ा दी है ये ज्यादा खतरनाक वाइरस फिर लोगों के लिए बड़ी मुश्किल खड़ी कर सकता है इसलिए इससे बचना बेहत जरूरी है क्योंकि जरा भी लापरवाही भारी पर सकती है ऐसी और खबरों के लिए आप देखते रही है न्यूस तक जो आपके सामने एक नए अंदाज में पेश है याद रहे सिर्फ रंग्रूप बतला है कोशश अभी वही है कि आप तक देश दुनिया की जरूरी खबरें पहुचाते रहें यूस तक प्योरो हुआ हूआ हुआ हुआ है